हेलो फ्रेंड, मैं हूँ शिवानी मिश्रा। स्वागत है आप सभी का Designpur में। आज बैक Blouse design बताएंगे। तो ब्लाउज की लंबाई देख लीजिए, मैंने चौदह इंच रखी है। तो चौदह इंच के साइज़ पे ब्लाउज ले लीजिएगा। छः इंच की लंबाई मैंने आर्म होल की सॉरी शोल्डर की रखी है और छः इंच आर्म होल की भी है। ब्लाउज का साइज़ अपने अकॉर्डिंग रखिएगा। तीन इंच की चौड़ाई देते हुए गले की मार्किंग कर रहे हैं। नीचे के साइड भी तीन इंच की चौड़ाई पे मार्क कर देंगे। दोनों मार्क को बिल्कुल बराबर करते हुए स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लीजिएगा, जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। अब गले की लेंथ लेंगे। देखिए मैं गले की लंबाई साढ़े ग्यारह इंच रख रही हूँ। मार्क करके बिल्कुल बराबर लाइन ड्रॉ ड्रॉ करके बॉक्स बना दिए हैं। चार इंच की चौड़ाई पे एक और मार्किंग किए हैं। अब दो इंच की लंबाई पे इसके बराबर में देखिए मार्क कर लिए हैं। अब डिज़ाइन का मार्किंग करेंगे। तो आप वीडियो में देख रहे हैं मैं कैसे मार्क किया, ऐसे कर दीजिएगा। सेम कटिंग कर लेंगे। तो मैंने देखिए गले की कटिंग कर दिया है। ब्लाउज़ का कपड़ा लेंगे और इसके भी सेम ऐसे ही गले की कटिंग कर देते हैं। तो मैंने अच्छे से गले की कटिंग कर दिया है। दोनों को बराबर में रख देंगे फैलाकर और एक सिलाई लगा के गले की पूरी अच्छे तरीके से स्टिचिंग कर लेते हैं। तो देखिए मैंने गले की बिल्कुल अच्छे से पूरी स्टिचिंग कर दिया है। अब गले पे हम छोटे छोटे कट लगाएंगे। इससे जब गले को हम पलट कर सीधा करेंगे तो हमारा डिज़ाइन सेम आ जाएगा। तो मैंने पूरे गले पे कट लगा दिया। देखिए गलों गले को पलट कर सीधा करें, सीधा कर दीजिएगा और एक सिलाई लगा के गले की फिनिशिंग की स्टिचिंग करेंगे। तो आप वीडियो में देख रहे हैं मैं कैसे फिनिशिंग की स्टिचिंग कर रही हूँ, ऐसे कर दीजिएगा। तो मैंने कम्प्लीटली देखिए फिनिशिंग की स्टिचिंग आपको करके दिखा दिया है गले की। इस तरीके से स्टिचिंग करने के बाद हम ब्लाउज़ की भी स्टिचिंग करेंगे। तो अस्तर कपड़े को बिल्कुल बराबर में फैला लीजिएगा और एक सिलाई लगा के पूरे ब्लाउज के हम अच्छे तरीके से साइड से स्टिचिंग कर लेते हैं। तो मैंने देखिए पूरे ब्लाउज की ऑलराउंड स्टिचिंग कम्प्लीटली कर दिया है। अब नीचे के साइड में ब्लाउज में टक्स की स्टिचिंग करेंगे। तो अच्छे से माप लेते हुए टक्स को स्टिच कर दीजिएगा। जिस तरीके से मैंने इस साइड से टक्स को स्टिच किया, इस सेम सेम ऐसे ही दूसरे साइड से भी टक्स को स्टिच कर देंगे। तो मैंने दोनों साइड से टक्स को बिल्कुल अच्छे से स्टिच कर दिया। नीचे के साइड से फैब्रिक ज्वाइंट करेंगे। अब इस फैब्रिक को हम डबल फोल्ड करते हुए ब्लाउज के साथ में ज्वाइंट कर लेंगे और एक सिलाई लगा के इसकी पूरी हम स्टिचिंग कर देते हैं।
तो मैंने देखिए नीचे के साइड से बिल्कुल अच्छे से पूरी स्टिचिंग कर दिया। ब्लाउज़ ये देखिए मेरा स्टिच हो चुका है। इसको बराबर में बीच से देखिए फोल्ड कर देंगे इस तरीके से। अच्छे से फोल्ड करने के बाद थोड़ा सा प्रेस करेंगे बीच में तो हमारा मार्किंग टाइप में आ जाएगा। अब इसको बराबर में फैलाकर यहाँ से कट करके अलग अलग पार्ट में कर देंगे तो आपको क्लियर हो गया होगा। इस तरीके से डिज़ाइन बनाएंगे तो दोनों साइड से स्टिचिंग कर दिया। अब इस पर हम पाइपन करेंगे तो इसको साइड करते हैं। और पाइपन बनाने के लिए मैंने ये पट्टी ली, स्ट्रेचेबल है क्योंकि क्रॉस में कटिंग किया। इसको डबल फोल्ड करते एक सिलाई लगा के इसकी साइड से पूरी स्टिचिंग कर देंगे। इससे हमें पाइपन बनाने में आसानी रहेगी। तो मैंने पाइपन की पट्टी कम्प्लीटली बना लिया है। अब इस पट्टी को हम पहले साइड करेंगे और मैंने ये ब्लाउज़ ले लिया है। अब ब्लाउज़ के गले पे देखिए कैसे हम पाइपन की पट्टी को स्टिच करें, सेम ऐसे आप भी स्टिचिंग कर लीजिएगा। तो देख लीजिए मैंने अच्छे तरीके से पट्टी की स्टिचिंग कर दिया। अब इसको राउंड करते हुए पाइपन बनाएंगे। अच्छे से पाइपन बिल्कुल गोल में बनाते हुए एक सिलाई लगा के पाइपन की पूरी स्टिचिंग कर देते हैं। तो मैंने देखिए पाइपन को बिल्कुल अच्छे से स्टिचिंग कर लिया। नीचे के साइड से भी हम पाइपन की स्टिचिंग करेंगे। तो देखिए पाइपन की पट्टी को स्टिच करें। ऐसे स्टिचिंग करने के बाद यहाँ से भी राउंड करते हुए पाइपन बना के स्टिचिंग कर लेंगे। तो मेरा देख लीजिए ये पार्ट बिल्कुल अच्छे से कंप्लीट है। इसको साइड करेंगे और दूसरा पार्ट लेंगे। अब दूसरे पार्ट पे भी देख लीजिए मैं कैसे पाइपन कर रही हूँ, इस तरीके से कीजिएगा। तो बिल्कुल बराबर रखते हुए साइड से हम इसके देखिए पट्टी की पाइपन की पट्टी को स्टिचिंग कर रहे हैं। बीच में जो हमने कट किया था वहाँ से भी पट्टी को स्टिच कर दिया है। ऐसे बिल्कुल बराबर में आप पूरी पट्टी को स्टिचिंग कर लीजिएगा। अब इसको राउंड करते हुए हम गोल करते हुए बिल्कुल अच्छे से पाइपन बना के पूरी स्टिचिंग कर लेंगे। तो मैंने देखिए पाइपन बना के बिल्कुल अच्छे से इसकी पूरी स्टिचिंग कर दिया है, ये कंप्लीट है। अब दूसरा पार्ट लेंगे, दोनों पार्ट को बिल्कुल बराबर में रखते हुए एक सिलाई लगा के इसकी पूरी हम स्टिचिंग करेंगे। तो आप वीडियो में देखते रहिए, आपको क्लियर समझ में आ जाए कैसे हम दोनों पार्ट को स्टिच करें। ऐसे कर दीजिएगा। ये दोनों पार्ट स्टिच हो चुका है। अब इस पर डिज़ाइन करना है तो मैंने ये कुछ डिज़ाइन कट कर ली जिनको स्क्वायर में कट किया है। इनको बनाने के लिए पहले देखिए हम छोटा छोटा देखिए कतरन टाइप का कपड़ा इस तरीके से कटिंग कर देंगे। अब इसको हम अच्छे से बिल्कुल राउंड में करते हुए बीच में बिल्कुल रखेंगे और बॉल्स टाइप का पोटली बटन बना लेते हैं। तो आप देख रहे हैं मैं कैसे पोटली बटन बना रही हूँ, इस तरीके से आप भी पोटली बटन बना लीजिएगा।
तो एक मेरा ये कंप्लीट है, एक और दिखा देते हैं जिससे आपको क्लियर हो जाए। इस तरीके से कतरन टाइप का कपड़ा कट करने के बाद हम बीच में बिल्कुल बॉल्स टाइप में रखेंगे, गोल करते हुए कपड़े को पोटली बटन बना देंगे। तो आपको ये बटन बनाना बिल्कुल अच्छे से आ गया होगा, कैसे बनाया जाएगा ऐसे बना लीजिएगा जितना भी डिज़ाइन में यूज़ करना है। तो मैंने देख लीजिए डिज़ाइन के लिए बटन जब सभी बना लिए हैं, अब इनको हम साइड करेंगे बटन को। और मैंने ब्लाउज़ ले लिया, ब्लाउज़ के गले पे डेकोरेट करेंगे। तो मैंने देख लीजिए लेस ले लिया है, लेस को गले पे बिल्कुल अच्छे तरीके से स्टिचिंग करेंगे। तो आप वीडियो में देख रही आपको समझ में आ जाए कैसे मैं लेस की स्टिचिंग कर रही हूँ। इस तरीके से आप भी गले पे लेस की पूरी स्टिचिंग कर दीजिएगा। एक साइड से स्टिचिंग कर दिया, दूसरे साइड से भी स्टिच करें, ऐसे कर दीजिएगा। ये दोनों साइड से लेस को मैंने बिल्कुल अच्छे से पूरी स्टिचिंग गले पे कर दिया। अब दूसरे साइड से लेस की स्टिचिंग करेंगे। तो मैंने लेस ले लिया, लेस को देख लीजिए इस साइड से कैसे स्टिच करेंगे और पोटली बटन कैसे स्टिचिंग करेंगे। तो यहाँ से देखिए हम पोटली बटन की स्टिचिंग करेंगे। तो पोटली बटन को बिल्कुल बराबर में रख दीजिएगा और देखिए उसके बिल्कुल ऊपर से लेस रखते हुए जहाँ से हमने पोटली बटन को बांधा वहाँ से लेस को रखते हुए पूरी स्टिचिंग कर लीजिएगा। एक साइड से पहले हम लेस को निकाल लेंगे। अब देख लीजिए अब जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था पोटली बटन में उसको हम पूरा कटिंग करके निकाल देंगे। तो मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करके निकाल दिया। अब दूसरे साइड से भी लेस को बिल्कुल बराबर करते सिलाई लगा के पूरी स्टिचिंग करेंगे। तो मैंने दोनों साइड से लेस की देखिए बिल्कुल अच्छे से स्टिचिंग कर दिया है। मेरे ये Blouse design देखिए बिल्कुल कंप्लीट है। अगर आपको अच्छी लगी हुई ये डिज़ाइन तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। चलिए फ्रेंड मिलते हैं नए वीडियो में नए डिज़ाइन के साथ जो ऐसा ही ब्यूटीफुल और सिंपल हो। Thanks for watching, bye bye.